श्री राधे श्री राधे। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं श्री लक्ष्मी कवच हिंदी में। यह सर्वश्रेष्ठ कवच है जो सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करता है और गृहस्थ व्यक्ति को इसका पाठ अवश्य करना चाहिए। इस कवच के नित्य पाठ से किसी भी व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। यानी पुत्र की इच्छा है तो पुत्र की प्राप्ति होती है, धन की इच्छा है तो धन की प्राप्ति होती है और किसी भी कार्य के सफल होने की कामना है तो वह भी पूर्ण हो जाती है। और यदि इन सब के परे कोई भी व्यक्ति मोक्ष की इच्छा मन में धारण कर यह पाठ करता है तो उसे मोक्ष की प्राप्ति भी हो जाती है। यानी माँ लक्ष्मी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती है। जो व्यक्ति जिस भी इच्छा को मन में धारण कर इस कवच का पाठ करता है अथवा सुनता है, शीघ्र ही माँ लक्ष्मी उसकी वह इच्छा पूर्ण करती है। उस व्यक्ति पर सभी देवी देवता भी प्रसन्न रहते हैं और माँ लक्ष्मी उसके घर में स्थिर निवास करती है। तो आइए शुरू करते हैं श्री लक्ष्मी कवच हिंदी में। श्री मधुसूदन बोले, हे इंद्र, लक्ष्मी प्राप्ति के लिए तुम लक्ष्मी कवच ग्रहण करो। यह समस्त दुखों का विनाशक, परम ऐश्वर्य का उत्पादक और संपूर्ण शत्रुओं का मर्दन करने वाला है। पूर्व काल में जब सारा संसार जलमग्न हो गया था, उस समय मैंने इसे ब्रह्मा को दिया था। इसे धारण करके ब्रह्मा त्रिलोकी में श्रेष्ठ और संपूर्ण ऐश्वर्यों के भागी हुए थे। देवराज, इस सर्वैश्वर्य प्रदम कवच के ब्रह्मा ऋषि है, पंक्ति छंद है, स्वयं पद्मालया लक्ष्मी देवी है और सिद्धेश्वर्य प्रदम के जपों में इसका विनियोग कहा गया है। इस कवच को धारण करने वाला सर्वत्र विजयी होता है। तो आइए शुरू करते हैं।
श्री लक्ष्मी कवच का मूल पाठ। माँ पद्मा मेरे मस्तक की रक्षा करे, हरिप्रिया कंठ की रक्षा करे, लक्ष्मी नासिका की रक्षा करे, कमला नेत्र की रक्षा करे, केशव कांता केशों की, कमलालया कपाल की, जगत जननी दोनों कपोलों की तथा संपत्प्रदा सदा स्कंध की रक्षा करे। ओम श्री कमलवासिनी स्वाहा मेरे पृष्ठभाग का सदा पालन करे। ओम श्रीं पद्मालयाय स्वाहा वक्षस्थल को सदा सुरक्षित रखे। श्री देवी को नमस्कार है। यह मेरे कंकाल तथा दोनों भुजाओं को बचाए। ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी नमः चिरकाल तक निरंतर मेरे पैरों का पालन करे। ओम ह्रीं श्रीं नमः पद्माय स्वाहा नितंब भाग की रक्षा करे। ओम श्रीं महालक्ष्मी स्वाहा मेरे सर्वांग की सदा रक्षा करे। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी स्वाहा सब ओर से सदा मेरा पालन करे। फलश्रुति। वत्स, इस प्रकार मैंने तुमसे इस सर्वेश्वर प्रदम नामक परम उत्कृष्ट कवच का वर्णन कर दिया। यह परम अद्भुत कवच संपूर्ण संपत्तियों को देने वाला है। जो मनुष्य विधि पूर्वक गुरु की याचना करके इस कवच को गले में अथवा दाहिनी भुजा में धारण करता है, वह सबको जीतने वाला हो जाता है। महालक्ष्मी कभी उसके घर का त्याग नहीं करती, बल्कि प्रत्येक जन्म में छाया की भांति सदा उसके साथ लगी रहती है। जो मंद बुद्धि इस कवच को बिना जाने ही लक्ष्मी की भक्ति करता है, उसे एक करोड़ जप करने पर भी मंत्र सिद्धिदायक नहीं होता है। इति श्री ब्रह्मवैवर्त इंद्र प्रति हरिणो प्रदिष्टम लक्ष्मी कवचम।